तो हेलो वैलो कैसा आप सभी आयो कि आप सब बढ़िया होंगे और आगे भी बढ़िया रहे ना तो आज मैं आप सब को बताने वाला हूँ कि माइनक्राप्ट का सर्वर कैसे जोइन करते हैं तो हाँ यार मेरे को लाइब शेट में बहुत सारे बंदे लोग पुछते रहते हैं तो यार मैं उन सब लोगों को बताते बताते बिल्कुल ठक गया हूँ यार उसके बाद मैंने सोचा क्यों ना इसके उपर एक वीडियो बना दी जाए तो चलो यार बिना बकेति किये मैं बताता हूँ कि आप लोगों को माइनक्राफ्ट सर्वर कैसे जोइन करना है एंड गाइज इसको माइनक्राफ्ट सर्वर जोइन करने आता है वो लोग भी वीडियो देख लो यार मेरे को थोड़ा वास्टाइम मिल जाएगा एंड इस गरीब यूटूबर का भला भी हो जाएगा तो गाइज सर्वर में जोइन होने के लिए आपको अपना माइनक्राफ्ट ओपेन कर लेना है माइनक्राफ्ट ओपेन करने के बाद गाइज यहाँ पर आपको प्ले के नीचे एक सेटिंग का ओप्सन दिख रहा होगा आपको सिंपल से सेटिंग के ओप्सन के उपर किलिक कर देना है जैसे ही आप लोग क्लिक करो गई यहाँ पर आपको थोड़ा सा स्क्रोल करना है स्क्रोल करने के बाद गाईज यहाँ पर आपको एक प्रोफाइल का उप्सन दिख रहा होगा आपको इस पर क्लिक कर देना है इसके बाद आपको फिर से हलका सा स्क्रोल करना है स्क्रोल करने के बाद आपको यहाँ पर Auto Update Unlocked Packs दिख रहा होगा उसी के नेचे आपको On with Wi-Fi Only दिख रहा होगा उसके उपर क्लिक करके आपको On with Wi-Fi और Cellular Data के उपर क्लिक कर देना है उसके नीचे आपको huge cellular data मिल रहा होगा उसके उपर click करके आपको okay कर देना है तो guys बस आपको इतना सा काम करके back आ जाना है उसके बाद guys यहाँ पर आपको click option दिख रहा होगा आपको इसके उपर click कर देना है और यहाँ पर आपको तीन option देखने को मिलेगा एक world का और एक friend का और एक server का आपको simple से server के उपर click कर देना है जैसे आप लोग server के उपर click करोगे यहाँ पर आपको add server का option आजाएगा आप लोग को add server का option उपर भी आ सकता है या फिर नीचे भी यहाँ पर नीचे add server का option दिखाई दे रहा है तो मैं इसके उपर click कर दूँगा click करने के बाद guys यहाँ पर आपको तीन option मिलेगा server name और server address और port करके तो आपको सबसे पहले server address के उपर click कर देना है click करने के बाद guys आपको यहाँ पर server address डालना है आप जिस भी server में add होना चाहते हो आपको उस server का यहाँ पर server address डाल देना है server address को हम लोग IP भी बोलते हैं तो guys यहाँ पर मैं अपना IP डाल लेता हूँ मतलब कि अपने server का server address डाल लेता हूँ तो यहाँ पर मैंने अपने server का IP मतलब कि server address डाल लिया है server address डालने के बाद आपको नीचे port का option दिख रहा होगा आपको simple से port के option के उपर click कर देना है port पे click करने के बाद आपको जो भी server में add होना है उस server का port डाल देना है तो यहाँ पर मैं अपने server का एक port डाल देता हूँ port डाल लेने के बाद आपको सबसे उपर में server name का option दिखरा होगा आपको इसके उपर click कर लेना है click करने के बाद guys आपको server का name जो भी रखना है वो रख देना name matter नहीं करता आप लोग को जो भी name रखना है वो रख देना तो यहाँ पर मैं अपना server का name PSSMP2 रख लेता हूँ server का name रख लेने के बाद guys यहाँ पर आपको एक save का button दिख रहा होगा आपको simple से इसके उपर click कर देना है जैसे आप लोग save के उपर click करोगे आपका server यहाँ पर save हो जाएगा server save करने के बाद आपका यहाँ पर server so होने लग जाएगा जैसे कि आप लोग देख रहो इमेना यहाँ पर PSSMP2 server so होने लगा है आपको simple से इसके उपर click करना है उसके बाद यहाँ पर आपको join server का option दिख रहा होगा आपको इसके उपर भी click कर देना है Join Server में Click करने के बाद आप Server में Join होने लग जाओगpen यह थोड़ा देर Loading लेगा Loading हो जाने के बाद आप Server में Join हो जाओगे Server में Join होने के बाद गाईज आपको यहांपर Pause के बाएं साइड यहांपर Chat का Option दिख रहा होगा आपको Chat के Option के ऊपर क्लिक कर देना है जैसे आप लोग चैट के ऊपर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको टाइप करना है slash register उसके बाद space उसके बाद आपको जो भी password रखना है वो रख देना जैसे कि मुझे सीवं password रखना है तो मैं सीवं password रखके ok कर दूँगा register होन जाने के बाद guys आप यहाँ पर अराम से खेल सकते हो कोई दिकत नहीं है तो guys I hope कि आप लोग को समझ में आ गया होगा कि Minecraft में server कैसे join करते हैं और guys जितने भी लोग हमारे चैनल पर नहीं हो प्लीज चैनल को subscribe करके वीडियो को भी like कर देना और guys इतने भी लोगों ने यहाँ तक वीडियो देखिये उनके लिए thanks love you forever